नमस्कार दोस्तों, मैं विपुल राजपूत ToppersNotes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का पुनः स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमारा जो वरिष्ठ अध्यापक भर्ती परीक्षा के प्रथम प्रश्न पत्र राजस्थान के उद्देश्य से जो राजस्थान अध्ययन एनसीईआरटी की नई बुक चली हुई है Hamara Rajsthan के नाम से, उसका अध्ययन प्रारंभ है। हमने जो है अब तक काफ़ी टॉपिक देख चुके हैं। कल हमने राजस्थान के वन पढ़े थे। आज जो है हम राजस्थान के जो राष्ट्रीय उद्यान है और वन्य जीव अभ्यारण्य है और उसके बारे में जो वन्य नीतियाँ बनी है, वन संरक्षण है, उसके बारे में पढ़ेंगे। चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए, सबसे पहले राष्ट्रीय उद्यान, वन्य जीव अभ्यारण्य एवं संरक्षित क्षेत्र हमारी प्राकृतिक वनस्पति है। वह वन्य जीवों को सुरक्षित बनाने के लिए, जीवों को सुरक्षित रखने के लिए इनका, इनको बनाया जाता है। राजस्थान में कितने राष्ट्रीय उद्यान है? तीन। इसकी एक छोटी सी ट्रिक भी आप याद रख सकते हो। के रम, के रम, के से केवलादेव, केवलादेव, रे से रणथंबोर और मैं से मुकुंदरा हिल्स, मुकुंदरा हिल्स, ठीक है, केरम। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो केवलादेव घना पक्षी अभ्यारण्य है भरतपुर जिले में, ठीक है। किसके लिए प्रसिद्ध है? साइबेरियन क्रेन, बुगले, बायो को, ए, ए, बायो, सॉरी, बया, कोयल और बटेर आदि के लिए ये प्रसिद्ध है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। दूसरा है रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, ये स्थित है सवाई माधोपुर जिले में। ये बाघ के लिए प्रसिद्ध है। बाघ, भालू, चीतल, सांबर, नीलगाय, मगर पाई जाती है और यह राष्ट्रीय उद्यान भारतीय बाघों के लिए बहुत प्रसिद्ध है। कौन सा? रणथंभौर अभ्यारण्य। फिर है मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान, ये कोटा और चित्तौड़गढ़ जिले में फैला हुआ है, यानी रावतभाटा में फैला हुआ है, यानी दो जिलों में फैला हुआ राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान। यहाँ पर क्या पाए जाते हैं? यहाँ पर बाघ भी पाए जाते हैं, रींछ है, इसके अलावा जरख, गिद्दड़, भेड़िया, सांबर, चित्तल, नीलगाय, चिंकारा, शियार आदि वन्य जीव पाए जाते हैं। तो प्रश्न देखो, राष्ट्रीय उद्यान में से तो तीन, ये तो पूछ सकते हैं कितने उद्यान है, तो तीन राष्ट्रीय उद्यान है। कौन सा उद्यान कहाँ स्थित है? तो जैसे केवलादेव है तो भरतपुर में स्थित है, रणथंभौर कहाँ है? सवाई माधोपुर में, और मुकुंदरा हिल्स कोटा और चित्तौड़गढ़ में स्थित है। ये पूछ ले कि कौन सा अभ्यारण्य साइबेरियन क्रेन के लिए प्रसिद्ध है, तो केवलादेव प्रसिद्ध है। कौन सा अभ्यारण्य बाघ के लिए प्रसिद्ध है, तो बाघ की बात करें तो आपके ये प्रसिद्ध है रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। और वैसे बाघ के लिए मुकुंदरा हिल्स भी प्रसिद्ध है। इसके बाद देखिए वन्य जीव अभ्यारण्य। अभ्यारण्य का अर्थ क्या होता है? अभय अरण्य, भय मुक्त वन, यानी अभय का अर्थ होता है भय मुक्त और अरण्य का अर्थ होता है वन यानी जंगल, यानी अर्थात ऐसा वन जहां वन्य जीव सुरक्षित घूम सके। इसी उद्देश्य के लिए सरकार द्वारा वनों को संरक्षित, वन क्षेत्र को संरक्षित किया गया है। राजस्थान में कई वन्य जीव अभ्यारण्य हैं, जिनमें से कुछ प्रमुख वन्य जीव अभ्यारण्य इस तालिका में दिखाए गए हैं। जैसे ये सूची देखो, सबसे पहला है राष्ट्रीय मरु उद्यान वन्य जीव अभ्यारण्य, ये कहाँ फैला हुआ है? जैसलमेर और बाड़मेर में। क्या प्रसिद्ध है? गोडावण, जो कि राजस्थान राज्य पक्षी है। इसके अलावा भेड़िया, शियार, लोमड़ी, चिंकारा, नीलगाय।
दूसरा है केवलादेव वन्य जीव अभ्यारण्य, कहाँ स्थित है? सवाई माधोपुर और करौली दो जिलों में। ये बघेरे, भेड़िए, चीतल और खरगोश के लिए प्रसिद्ध है। इसके बाद कुंभलगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य, तो ये फैला हुआ है आपके कुंभलगढ़ वाला राजसमंद, राजसमंद पाली उदयपुर में बाघ, भालू, चिंकारा और नीलगाय के लिए प्रसिद्ध है। इसके बाद बात करें फुलवारी की नाल वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ फैला हुआ? उदयपुर में। किसके लिए प्रसिद्ध है? बाघ, चीतल, शियार, भेड़िया, सांबर के लिए प्रसिद्ध है। इसके बाद है सरिस्का वन्य जीव अभ्यारण्य, ये अलवर में फैला हुआ है, बाघ, जरख, सांबर और चीतल के लिए प्रसिद्ध है। इसके बाद है आपके टाडगढ़ रावली वन्य जीव अभ्यारण्य, ये राजसमंद, अजमेर और पाली में फैला हुआ है। किसके लिए प्रसिद्ध? तेंदुआ, भालू, बाघ, शियार, नीलगाय और रींछ के लिए प्रसिद्ध है। इसके बाद है सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य, ये प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़ और उदयपुर में, उदयपुर का है और इसमें उड़न गिलहरी और सांबर और लोमड़ी पाई, ये ध्यान रखना, उड़न गिलहरी यहाँ पाई जाती है। इसके बाद माउंट आबू वन्य जीव अभ्यारण्य जो है वो आपके सिरोही में, माउंट आबू वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ है? सिरोही में। ये रींछ, जंगली मुर्गा और चिंकारा और चित्तल सांबर के लिए प्रसिद्ध है। रामगढ़ विषधारी वन्य जीव अभ्यारण्य बूंदी में है, किसके लिए प्रसिद्ध है? विषधारी सांपों के लिए प्रसिद्ध है। वैसे बाघ और रींछ भी यहाँ पाए जाते हैं। जमवा रामगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ है? जयपुर में। किसके लिए प्रसिद्ध है? बघेरा, जरख, शियार, भेड़िए के लिए प्रसिद्ध है। राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल वन्य जीव अभ्यारण्य यानी एकमात्र घड़ियाल अभ्यारण्य है वो कौन सा है? चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य। ये पाया जाता है कोटा, सवाईमाधोपुर, करौली, धौलपुर। चंबल नदी के सारे घड़ियाल यहाँ पर पाए जाते हैं, भेड़िया, शियार और लोमड़ी भी पाई जाती है। तो ये सारे वन्य जीव अभ्यारण्य है और यहाँ पर आप नक्शे में देख रहे हो सारे वन्य जीव अभ्यारण्य राष्ट्र, ये मरु राष्ट्रीय उद्यान है, ये आपके रावली टोडगढ़ है और ये रणथंभौर वाला राष्ट्रीय उद्यान है, ये मुकुंदरा हिल्स है, ये केवलादेव है। इस प्रकार आप इसमें सारे देख सकते हो नक्शे में। ये यहाँ पर रामगढ़ विषधारी है। इसके अतिरिक्त भी राजस्थान में और भी वन्य जीव अभ्यारण्य जैसे जवाहर सागर अभ्यारण्य है जो कोटा बूंदी चित्तौड़गढ़ में पाया जाता है, बांध बरेठा वन्य जीव अभ्यारण्य भरतपुर में, भैंस रोड वन्य जीव अभ्यारण्य जो चित्तौड़गढ़ में, बस्सी वन्य जीव अभ्यारण्य जो जयपुर में है, और राजस्थान राज्य पशु चिंकारा है वन्य जीवों में, और वैसे पूछ ले तो राज्य पशु ऊँट भी है पशुओं में। इसके अलावा सवाई मान सिंह वन्य जीव अभ्यारण्य सवाई माधोपुर में है, सवाई मान सिंह वन्य जीव अभ्यारण्य सवाई माधोपुर वन्य जीव अभ्यारण्य सवाई माधोपुर में, वन विहार वन्य जीव अभ्यारण्य रामसागर वन्य जीव अभ्यारण्य है, केसरबाग वन्य जीव अभ्यारण्य धौलपुर में, जयसमंद वन्य जीव अभ्यारण्य है, सज्जनगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य उदयपुर में है, नाहरगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य जयपुर में, शेरगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य बारां में, तालछापर वन्य जीव अभ्यारण्य चूरू में। ठीक है, राजस्थान में रणथंभौर, सरिस्का एवं मुकुंदरा हिल्स बाघ संरक्षण परियोजनाएं भी चल रही है। यानी राजस्थान में रणथंभौर, सरिस्का और मुकुंदरा हिल्स में क्या चल रही है? बाघ संरक्षण की परियोजनाएं। तथा केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान एवं सांबर झील वेटलैंड नमभूमि स्थित है। ये एक प्रश्न आया हुआ था शायद दो हज़ार चौदह, दो हज़ार सोलह वाले के अंदर आया था कि कौन सा जो राष्ट्रीय उद्यान है वो नम भूमि में शामिल है या नम भूमि ऐसा प्रश्न आया था, ठीक है। तो वो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान है और सांभर झील भी वेटलैंड में शामिल है। ये प्रश्न आया हुआ था कि कौन सा अभ्यारण्य नम भूमि में शामिल है, जहाँ पर प्रवासी पक्षी आते हैं। इसके अलावा वन्य जीव श्रेणी में चिंकारा और फालतू श्रेणी में ऊंट राज्य पशु है। अब देखो वन्य संरक्षण नीतियाँ कैसे कैसे बनी थी। देखो राष्ट्रीय वन नीति तो बनी थी, वन नीति वर्ष है उन्नीस सौ बावन, जो संशोधित हुई अट्ठासी के अनुसार कुल भूभाग का तैंतीस परसेंट वन होना चाहिए, तैंतीस परसेंट वन होना चाहिए। और राजस्थान राज्य की वन नीति जो दो हज़ार दस में बनी उसमें कहा कि राज्य के संपूर्ण भूभाग के बीस परसेंट को वृक्षाच्छादित करने का यानी वृक्षाच्छादित करने का लक्ष्य रखा गया था, ताकि पारिस्थितिकी एवं पर्यावरण को संतुलन बनाए रखने, प्रदेशवासी के सामाजिक आर्थिक उत्थानों के प्रयास के लक्ष्यों की प्राप्ति भी हो सके। लेकिन राजस्थान में वर्तमान में दस परसेंट ही वन है। वनों के अंदर दूध कटाई एवं जागरूकता के अभाव के कारण राजस्थान में आरक्षित वन का क्षेत्रफल क्षेत्रफल समय के साथ बहुत कम हुआ है। राजस्थान में वनों का विस्तार एवं संरक्षण प्रत्येक नागरिक का क्या है, दायित्व है कि वही वनों को बचाना चाहिए। वन संरक्षण के उद्देश्य राज्य सरकार व अनेक संस्थाओं द्वारा जनमानस में जागरूकता हेतु अभियान भी चलाए गए, यानी सरकारों के द्वारा और अनेक संस्थान जो है वो वनों के लिए जागरूकता के लिए अभियान भी चला रहे हैं। वनों से लकड़ी काटने में पाबंदी लगाई गई है। वृक्षारोपण, चारागाह विकास एवं सामाजिक वानिकी के कार्य भी किए गए हैं। जोधपुर में एक संस्थान है केंद्रीय शुष्क क्षेत्रीय अनुसंधान संस्थान कादरी। इसके अलावा शुष्क वन वन अनुसंधान संस्थान आफरी भी दोनों जोधपुर में स्थित है। इस संस्थान का उद्देश्य क्या है? शुष्क एवं अर्ध शुष्क क्षेत्रों में वन एवं वन्य जीवों के विकास हेतु संसाधन अनुसंधान करना। ये भी आपको जानना जरूरी है कि राजस्थान में जोधपुर जिले के खेजड़ली गांव में ठेके द्वारा द्वारा वृक्ष काटा जा रहा था। इन्हें बचाने के लिए लोगों ने विरोध किया था। अमृता देवी के नेतृत्व में सत्रह सौ तीस में तीन सौ तिरसठ स्त्री पुरुषों ने वन बचाने के लिए वृक्षों से लिपट कर बलिदान दिया। अमृता देवी की स्मृति में यहाँ एक मृग वन उपवन भी स्थापित किया गया है। प्रतिवर्ष भाद्रपद शुक्ल पक्ष की दशमी को विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला यहाँ पर लगता है, जिसे त्रयोदशमी कहते हैं ना, उस समय, ठीक है। और ये याद रखना, ये जो खेजड़ली आंदोलन है उस समय उदयपुर सॉरी जोधपुर जो है वहाँ के शासक थे अभय सिंह, ठीक है, अभय सिंह यहाँ के शासक थे उस टाइम, ठीक है। तो ये है आपका वन्य जीव और राष्ट्रीय उद्यान वाला टॉपिक, ये पूरा हो चुका है। इसके बाद जो है हम नेक्स्ट क्लास में अगला टॉपिक डिस्कस करेंगे। तो यह थी आज की क्लास। आपको क्लास कैसी लगी? अगर क्लास पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, इसको शेयर करें, कमेंट करें और ToppersNotes के YouTube चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटे को प्रेस करना नहीं भूलें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।